तो हेलो दोस्तों मैं हूँ अवनीस और आप देख रहे हो सूपर इश्टा के डवाइजर दोस्तों बात करेंगे कल्यान ज्वेलर लिम्टेट में कल्यान ज्वेलर लिम्टेट में अगर हम लोग देखेंगे तो 10% के गिरावर देखने के लिए मिली है में अगर आपनों को अभी तक नहीं पता होगा तो इसका मतलब आप बहुत ज्यादा पीछे हैं और से अवाज पर यह जो न्यूज है वह सबास साथ बज़े साड़े साथ बज़े के आज पासी ब्रेक कोई थी तो चली मैं आप लोगों को पता देता हूं कि यह न्यूज कौ नंबर आफ लार्ज जील तो 43 नंबर आफ लार्ज डील हम लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं और अगर इसको हम लोग इंट्राडे लार्ज डील देखेंगे तो इंट्राडे लार्ज डील में आप लोग यहाँ पर देखोगे सवा नौ बज़े 268 करोड के यहां पर बेचे गए हैं जो लगबग शेर के इसाब से देखेंगे हम लोग तो लगबग लगबग धाई करोड मतलब दो करोड़ तालिस लाख एक्विटी सेयर यहां पे तो ब्लॉक डेल के जरीए से बेचे गए अब यह जो सेयर बेचा गया है इसको देखके और सारे लोग जो है यहां पे बिक्वाली कर दिये हैं क्योंकि देखे जब कोई बड़ा इंवेस्टर जो है एंट्री लेता है न तो उसके साथ आप जब वह बंदा निकलता है तो फिर आप लोग भी निकलते हैं क्योंकि आप लोग भी खाईदारी उससी लोजिक के साथ से लिए अगर मालन लेते हैं इक उधारन के तौरपे कि आप तो देखे राके जुन जोन वाला जी नहीं है लेकिन बहुत सारे लोग उनको फालो करते थे की मतलब राके जुन्वीन वाला जी का जिसमें भी होल्डिंग बढ़ता था एक परसें 2% चार परसें उसमें बहुत सारे लोग लेते थे तो आप जब एकजीट मदर्मक highly क Judi करने मतलव यही जो वालोजी कि है कि यहां पर कई सार हैर कई सारे लोग जो वो सेयर बेद दिये तो ढ़ाई करोड जो था वो लगबग यह लाज डेल खा था और एक्ष्ट्रा यहां पर सेल कर दिये गए हैं यह यहां पर सेचेसन निकल के सामने आ रहा है अब देखिए यहां पर इसमें हम लों को करना के चाहिए खरदारी करना चाहिए बिकौली करना चाहिए तो मैं आप लोग बता दूँ कि अभी इसमें हाल पिलाल में मैं analysis किया था और यह फिबोनाची तब ही किड़ो किया हूँ और यहां पर मैं आप को बोला था कि यहां पर तीन यहां पर हमनों को लेबल देखने के लिए मिल रहा है और यह एक वाला जून है इसका यहां पर यह सस्टेंड करेगा और उसके बाद ही किधर भी साइट का मोमेंट अप करने की कोशिश करेगा ठीक है तो अभी के सिचेसन में देखिए इसमें तो यह तो अभी गिराओट का देखिए कोई मतलब वह इसे निकलेगा नहीं कि कोई भी लाज़ डील करता है डिसकाउंट पे छे परसंट साथ साथ परसंट की डिसकाउंट पर यह डील होने वाली थी और नो दस परसंट तीन परसंट मतलब एक्ष्टा भी गिराओट होगी है तो देखिए अब यह जो गिराओट है इसको आप कैसे समझेंगे कि इस्टा निकल रहा है अपना अपने मर्जी से तो फिर आप उसके वाली कर तो फाइनेंसली कोई ऐसा तो सिचेसन है नहीं कि न पेरे हिसाब से अभी इसको उल्ड करना चाहिए हम लोगों को और अभी इसको कम शकुश्कम एक हफ्टे देखना चीए कि एक हफ्टे में क्या एक मोमेंटम पकरता नहीं पकरता या कांटीनियू मुमेंटम नीचे जा रहा है तभी कुछ करना चीए फिराल के लिए मेरा ज अच्छे से कंडिशन में फंस गया है यहां पर उपर जा रहा है नीचे जा रहा है तो यह बहुत अच्छा से एक कॉंसलिटेशन वाला इसका जोन है तो इसी वज़ए से इसमें वेचना नहीं चाहिए मेरे समझ से अगर इसको नीचे जाना भी होगा तो भी यह जो है एक बा लाइब कर दीजेगा अगर आप लोग लाइब टेडिंग करते हैं आपसें टेडिंग में तो मेरा सूपर इस्टाक एडवाइजर वाला एक ग्रूप है उस पे मैं हर दिन लाइब आता हूं ओपेन मार्केट में भी और कभी कभी जो इस साम को भी लाइब आता हूं तो आप लोग यहां वहाँ भी आके टेडिंग कर सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जहिंद